अच्छा जी, आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इस वक्त कहाँ हूँ, तो ये स्टोरी अभी शुरू नहीं हुई, सुबह सुबह ही शुरू हो चुकी थी। आज मेरी फ़्लाइट है toronto To Lahore. अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my channel again. Hope so आप लोग सब खैरियत से होंगे और अपने घर में बहुत ज़्यादा खुश होंगे। आज है मेरी Pakistan जाने की फ़्लाइट, नौ बजे की फ़्लाइट थी, लेकिन pia की फ़्लाइट डिले हो चुकी थी और अब मेरी फ़्लाइट है रात के बारह बजे। Pakistan जाने से पहले मुझे करनी थी कुकिंग और पैकिंग। कुकिंग तो बहुत जल्दी और बहुत ईज़िली हो गई थी, लेकिन पैकिंग करना एक बहुत बड़ा टास्क था। चीज़ों को फाइनल करना, सबके लिए गिफ्ट पैक करना, वेट करना, आह बहुत बड़ा टास्क था। हस्बैंड की हेल्प लेके मैंने अपनी पैकिंग को फिनिश किया, थोड़ा सा रेस्ट किया और घर के दूसरे काम काज करने के बाद यहाँ पे मैं रेडी हो चुकी हूँ एयरपोर्ट के लिए। इंटरनेशनल फ़्लाइट के लिए आपको तीन घंटे पहले जाना पड़ता है। Pakistan जाने के लिए मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी, स्पेशली अपनी मामा पापा से मिलने के लिए, बहन भाइयों से मिलने के लिए और बाकी के फैमिली मेम्बर से मिलने के लिए बहुत ही ज़्यादा दिल में लड्डू फूट रहे थे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, कोई भी पार्ट स्किप ना करें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस दफ़ा Pakistan में जा रही थी अकेली, तो टाइम को किल करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था, तो सोचा क्यों ना कॉस्मेटिक डिपार्टमेंट में आया जाए और डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स को एक्सप्लोर किया जाए। अगर आप ओवरसीज़ हैं तो यकीनन Pakistan में अपनी फैमिली को, पाकिस्तानी फ़ूड को, क्लोथ्स को, पाकिस्तानी कल्चर को बहुत ही ज़्यादा मिस करते होंगे। Pakistan जाने से पहले मैंने ऑलरेडी लिस्ट बना रखी थी कि कौन कौन से रेस्टोरेंट पे मैंने खाना खाना है और किन किन जगहों को मैंने एक्सप्लोर करना है। कॉस्मेटिक को अच्छे तरीके से एक्सप्लोर करने के बाद मैं जाना शुरू हो गई अपनी गेट की तरफ। फ़्लाइट लेट होने की वजह से एयरपोर्ट काफ़ी ज़्यादा एम्प्टी था। नॉर्मली यहाँ पे लोगों का काफ़ी रश होता है। बहुत से ज़्यादा स्टोर्स ऑलरेडी बंद हो चुके थे और कॉफ़ी शॉप्स एंड बहुत से जो रेस्टोरेंट्स एयरपोर्ट में होते हैं वो वो काफ़ी हद तक बंद हो चुके थे। मेरे गेट का नंबर सी थर्टी थ्री था। फाइनली एक घंटे की वेटिंग के बाद मैं आ चुकी थी pia के प्लेन में। pia की सीट्स ओके थी, इलेक्ट्रॉनिक्स बिल्कुल भी काम नहीं कर रही थी, खाना बहुत ही एवरेज था, लेकिन स्टाफ मेंबर काफ़ी फ्रेंडली था। और सबसे अच्छी चीज़ जो कि मुझे लगती है, toronto से lahore की फ़्लाइट डायरेक्ट होती है, कोई भी स्टे नहीं होता, जो कि pia का बेस्ट पार्ट है। pia की फ़्लाइट में ना तो आपको अच्छी एंटरटेनमेंट मिलने वाली है और ना ही आ, कोई ख़ास किस्म का खाना मिलने वाला है, लेकिन हाँ, अगर आपके आसपास लोग अच्छे हुए तो आपको नींद बहुत अच्छी मिल जाएगी। फाइनली तीन घंटे की वेटिंग के बाद और ट्वेल्व आवर की फ़्लाइट के बाद मैं आ चुकी हूँ Pakistan में। सरप्राइज से Pakistan के एयरपोर्ट पे भी कोई रश नहीं था। लगेज की हेल्प के लिए मैंने एयरपोर्ट के वर्कर को हायर किया, जिसने मेरे सूटकेस को फाइंड आउट करने में हेल्प की और उसने मुझसे कनेडियन डॉलर्स मांगे। इस लॉजिक की मुझे समझ नहीं आया और उसको मैंने पाकिस्तानी पैसे दिए। मेरे पापा, मेरे भाई और बहन मुझे एयरपोर्ट पे पिक करने के लिए आए थे, जिन्होंने मेरा वेलकम बहुत ही खूबसूरत फूलों के साथ किया। आज का मेरा Vlog होता है ख़त्म। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।